दोस्तों नमस्कार, हिंदी की बिंदी चैनल पर मैं dr. pradeep प्रसन्न आप सबका स्वागत करता हूं। आइए आज कुछ नई बातें सीखते हैं।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो में बना रहे हैं राजस्थान में परिवहन विमान विकास प्राधिकरण हवाई अड्डे। ये वीडियो राजस्थान में होने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में राजस्थान जी के राजस्थान सामान्य ज्ञान के तहत बन रही है, जिसमें स्कूल प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय श्रेणी के शिक्षकों के लिए, कॉलेज लेक्चरर के लिए, पटवार परीक्षा के लिए, लिपिक के लिए, आरएएस के लिए, सेट के लिए, आरटेट के लिए, रीट के लिए, इन सभी में काम आएंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सांगानेर जयपुर राजस्थान का प्रथम व देश का चौदहवां अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। इससे 7 फरवरी 2002 को दुबई के लिए वायु सेवा शुरू की गई थी। केंद्र सरकार द्वारा 29 दिसंबर 2005 को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा दिया गया। इससे संबंधित अधिसूचना फरवरी 2006 में जारी की गई। सांगानेर जयपुर हवाई अड्डा अंतर्राष्ट्रीय महत्व का हवाई अड्डा है, राज्य का सबसे बड़ा हवाई अड्डा है। महाराणा प्रताप हवाई अड्डा डबोक उदयपुर दक्षिण राजस्थान का एकमात्र हवाई अड्डा है। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का प्रारूप भेजा जा चुका है, परंतु अभी स्वीकृति प्राप्त नहीं हुई है। कोटा हवाई अड्डा हाड़ौती अंचल का एकमात्र हवाई अड्डा है। भारतीय वायुसेना के अधीन हवाई अड्डे रातानाडा हवाई अड्डा जोधपुर। ये सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण, यह सुरक्षा कारणों की दृष्टि से वायुसेना के नियंत्रण में है। यहाँ पर प्रशिक्षण सुविधाएं भी उपलब्ध हैं। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के आधार पर जोधपुर में नया सिविल एयरपोर्ट स्थापित किया जा रहा है। मरु प्रदेश का एकमात्र हवाई अड्डा है। नाल हवाई अड्डा बीकानेर, यह भूमिगत हवाई अड्डा है। यह हवाई अड्डा एशिया का सबसे बड़ा भूमिगत हवाई अड्डा है। उत्तरलाई हवाई अड्डा बाड़मेर, ये भूमिगत हवाई अड्डा जैसलमेर हवाई अड्डा जैसलमेर। सूरतगढ़ हवाई अड्डा सूरतगढ़ गंगानगर खयार अजमेर हवाई अड्डा, ये हवाई अड्डा कंक्रीट के स्थान पर कांच से बनाया जाएगा। ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट भारतीय विमान प्राधिकरण द्वारा निर्माणाधीन हवाई अड्डे। सार्वजनिक सहभागिता के आधार पर बनने वाले एयरपोर्ट परियोजनाओं को ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट की संज्ञा दी गई है। ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट में निजी क्षेत्र को हिस्सेदारी दी गई है। ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट में निजी क्षेत्र को हिस्सेदारी चौहत्तर प्रतिशत और राज्य सरकार एवं भारतीय विमान प्राधिकरण की सहित हिस्सेदारी 26 प्रतिशत होगी। ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट में शत प्रतिशत विदेशी प्रत्यक्ष निवेश की अनुमति मिल चुकी है। शमशाबाद हैदराबाद में निर्मित राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट देश का पहला ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट जो जीएमआर ग्रुप द्वारा बनाया गया है। 2470 करोड़ की इस परियोजना में निजी क्षेत्र का हिस्सा तिरसठ प्रतिशत है। किशनगढ़ हवाई अड्डा अजमेर। भारतीय विमान प्राधिकरण द्वारा किशनगढ़ अजमेर में ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे के लिए प्लान मजबूर मंजूर हो गया है। इसके लिए 150 करोड़ का मंजूर किया है और जैसलमेर भी मीना सिविल एयरपोर्ट बनाया जा रहा है। किशनगढ़ एयरपोर्ट की घोषणा राज्य सरकार ने बजट 2013-14 में नीमराणा के बाद में की थी। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने जून में किशनगढ़ में एयरपोर्ट का शिलान्यास किया था। Neemrana greenfield airport Alwar. Rajasthan देश का पहला राज्य जिसने औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति के तहत ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का विकास करने का निर्माण निर्णय लिया है। राज्य में पहला greenfield airport Jaipur Delhi highway पर नीमराणा में बनाया जाएगा। इस प्रोजेक्ट में Delhi Mumbai industrial corridor development corporate और राज्य सरकार एवं भारतीय विमान प्राधिकरण की संयुक्त हिस्सेदारी होगी। राज्य में दो स्थानों पर ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट की स्थापना की जाएगी। अलवर जिले में निजी क्षेत्र में ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट स्थापित किया जाना प्रस्तावित है, जो राष्ट्रीय राजमार्ग आठ पर डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर के पास कोट कासिम में स्थापित किया जाएगा। दूसरा ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट जोधपुर जिले के भोपालगढ़ तहसील के मेलावार टपूकड़ा और गंगाड़ी में स्थापित किया जाएगा। विमान सेवाएं इंडियन एयरलाइंस इसका मुख्यालय नई दिल्ली में, यह घरेलू उड़ानों के लिए है। एयर इंडिया इसका मुख्यालय मुंबई में है, यह अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें भरने के लिए है। ये दोनों सरकारी विमान सेवाएं। पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड। तेल और प्राकृतिक गैस निगम और ऑयल इंडिया लिमिटेड सहित पेट्रोलियम क्षेत्र को हेलीकॉप्टर सहायता सेवा प्रदान करता है। सुदूरवर्ती और उत्तर पूर्वी क्षेत्र के अगम्य क्षेत्रों के साथ साथ देश के द्वीप समूह से संपर्क स्थापित करता है। वायुदूत सेवा 20 जनवरी 1981 को निगम के रूप में स्थापित किया ताकि पूर्वोत्तर क्षेत्र की हवाई सेवाओं की आवश्यकता को पूरा किया जा सके। नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा।
दमदम कोलकाता में इंदिरा गांधी हवाई अड्डा नई दिल्ली में स्थित है। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, इसका गठन 1 अप्रैल 1955 को भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन प्राधिकरण और राष्ट्रीय विमानपत्तन प्राधिकरण को मिलाकर किया गया। इसके द्वारा और संरचनात्मक सुविधाओं की देखभाल की जाती है। इंदिरा गांधी हवाई उड़ान अकादमी फुर्सतगंज उत्तर प्रदेश स्थित यह कंपनी रेल मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्तशासी संस्था है। इसकी स्थापना व्यवसायी पायलट को उड़ान हुआ जमीन प्रशिक्षण में उच्च मानदंड को प्राप्त करने के लिए की गई है। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। यदि अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है तो पूछिए, हम उसका समाधान करने की कोशिश करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। और अंत में आप सबको शुभकामनाओं के साथ एक मुक्तक। एक नया इल्ज़ाम लेके बैठे हैं, हम तेरा ही नाम लेके बैठे हैं। लोग कह रहे हैं ये शराबी है, लेकिन खाली जाम लिए बैठे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।